दोस्तों वर्तमान शमय में बॉलिवोड इंडिस्ट्री पर सलमान खान, आमिर खान, शारुक खान और अक्षे कुमार जैसे बड़े सूपरिश्टारों का राज है इनकी हर फिल्म लोग देखना पसंद करते हैं मगर बीते जमाने के सूपरिश्टार रहने वाले सनी देवल भी अपने जमाने के सूपरिश्टार माने जाते हैं ऐसे में सनी देवल लंबे शमय तक बॉलिवोड इंडिस्ट्री पर राज नहीं कर पाए क्योंकि इन्होंने अपने बॉलिवूड केरियर में चार बड़ी गलतिया कर दिये दोस्तो बॉलिवूड इंडस्ट्री में सबसे रोमांटिक हीरो शारुक खान को माना जाता है क्योंकि इनका रोमांस फिल्मों में लोगों को बेहती पसंद आता है और सबी का दिल जीत लेता है ऐसे में सनी देवल ने अपने केरियर की शुरुवात बतोर एक एक्शन सूपरस्टार के तोर पर की थी मगर धीरे धीरे वह रोमांटिक फिल्मों की तरफ बढ़ते गए परन्तु लोगों को सनी देवल को या रोमांटिक अंदाज पसंद नहीं आया और धीरे धीरे लोगों के बीच से इनकी पोपलरिटी कम होती चले गई नमबर दो पर है शादी और पार्टियों में नहीं जाने किया थे दोस्तों अकशर देखा जाता है कि बॉलीवुड में शादी हो और पार्टियों में बॉलीवुड के सभी स्टार शरीक होते हैं ऐसे में सनी देवल को आज के जमाने में किसी शादी या पार्टी में बेहती कम देखा जाता है बता दे कि अगर सूपरस्टार साधियों और पार्टियों में शरीख होते हैं तो उनकी फैन फॉलोइंग बढ़ती है और शाधियों और पार्टियों के दोरान नए निर्देशक उनसे मुलाकात करते हैं मगर सनी देवल हमेशा ही पार्टियों से दूरी बना कर रखते थे दोस्तो वर्तमान शमय में फिल्म बनकर तयार होने से पहले ही फिल्म के मुख्य किरदार अपनी फिल्म का प्रमोशन करने लग जाते हैं ऐसे में फिल्मों के बड़े-बड़े बैनर सडकों पर भी दिखाई देते हैं और उन बैनर को देखकर ही लोग सीनिमा घरों में वह फिल्म देखने के लिए जाते हैं मगर सनी देवल अपनी फिल्मों का प्रमोशन बहत कम करते हैं जिसकी वज़े से सनी देओल की फिल्में सीमित लोगों तक ही देह जाती है दोस्तो अक्सर आज के शमय में देखा जाता है कि चप्पी कोई सूपरस्टार एरपोर्ट पर या सड़कों पर दिखाई देते हैं तो उनके फैंस का जमावड़ा हो जाता है और कई बार वे सूपरस्टार अपने फ्रेंड के साथ शमय बिताते हैं मगर ऐसा करने में सनी देओल कभी भी शक्षम नहीं हुए हमेशा देखा जाता है कि सनी देओल अपने फ्रेंड को इग्नॉर कर देते हैं और उनसे ज़्यादा कुछ मतलब नहीं रखते हैं जिसकी वज़े से धीरे धीरे इनकी पोपुलर्टी गिरती चली गई